Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं LCA तेजस के बारे में। हाल ही में एक ऐतिहासिक मील का पत्थर स्थापित करते हुए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने बेंगलुरु में स्वदेशी रूप से डिजाइन, विकसित और निर्मित दो सीटों वाले लड़ाकू विमान तेजस में उड़ान भरी। 30 मिनट की उड़ान में प्रधानमंत्री के सामने लड़ाकू विमान तेजस की क्षमताओं का प्रदर्शन किया गया। यह पहली बार है जब देश के किसी प्रधानमंत्री ने लड़ाकू विमान में उड़ान भरी है। प्रधानमंत्री ने उड़ान भरने के अपने अनुभव को यादगार भी बताया। अब हम बात करेंगे LCA ट्रेनर के बारे में। LCA ट्रेनर एक हल्के वजन, सभी मौसमों के अनुकूल और बहुउद्देशीय विमान है, जिसमें एक सीट वाले तेजस लड़ाकू विमान के सभी गुण मौजूद हैं और इसका उपयोग लड़ाकू प्रशिक्षण के रूप में भी किया जा सकता है। यह पहली बार है जब एक स्वदेशी दो सीटों वाले लड़ाकू विमान को भारत में ही डिजाइन, विकसित और निर्मित किया गया है। यह एक अत्याधुनिक विमान है जिसे समकालीन अवधारणाओं और प्रौद्योगिकियों जैसे कि quadruplex digital fly by wire उड़ान नियंत्रण प्रणाली, लापरवाह पैंतरेबाजी, उन्नत ग्लास कॉकपिट, एकीकृत डिजिटल एवियोनिक्स सिस्टम और एयर फ्रेम के लिए उन्नत मिश्रित सामग्री के साथ एकीकृत किया गया है। इस लड़ाकू विमान ने देश की रक्षा क्षमताओं और तैयारियों को बढ़ावा दिया है। इसके निर्माण और पृष्ठभूमि की अगर बात की जाए तो भारतीय वायुसेना के प्रशिक्षण दल तेजस परियोजना में वैचारिक चरण से लेकर मूल परीक्षण तक शामिल रहे हैं। विमान के पहले संस्करण को 2016 में भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया था। वर्तमान में भारतीय वायुसेना के दो स्क्वाड्रन, 45 स्क्वाड्रन और 18 स्क्वाड्रन LCA तेजस के साथ पूरी तरह से परिचालन में है। तिरासी LCA M K one A विमानों की डिलीवरी के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड को छत्तीस हजार चार सौ अड़सठ करोड़ का ऑर्डर दिया गया है और इसकी डिलीवरी फरवरी 2024 तक शुरू होने वाली है। इसके अतिरिक्त एच ए एल के पास वर्तमान में प्रतिवर्ष 8 LCA विमान बनाने की क्षमता है और इसे 2025 तक बढ़ाकर प्रतिवर्ष 16 विमानों तक और अगले तीन वर्षों में प्रतिवर्ष 24 विमानों तक किया जा रहा है। अब हम बात करेंगे LCA M K two के बारे में। LCA M K two LCA तेजस का एक अपडेट और ज्यादा घातक वर्जन है, जिसके विकास के लिए 9000 करोड़ रुपए से ज्यादा की मंजूरी प्रदान की गई है। विमान इंजन सहित स्वदेशीकरण को और ज्यादा बढ़ावा देने के लिए जून 2023 में प्रधानमंत्री मोदी की अमेरिका यात्रा के दौरान जीई के साथ भारत में जीई इंजन के निर्माण के लिए प्रौद्योगिकी हस्तांतरण पर बातचीत की गई थी। आने वाले वर्षों में तेजस भारतीय वायुसेना द्वारा संचालित लड़ाकू विमानों का सबसे बड़ा बेड़ा होगा। प्रधानमंत्री द्वारा इस उड़ान से एरोनॉटिकल पारिस्थितिकी तंत्र को प्रोत्साहन मिलेगा और रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा मिलेगा। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.